Hey guys welcome back to another video. And guys अगर आप कोई स्मार्टफोन देख रहे हो भैया जहाँ पे आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का प्रोसेसर हो, gaming phone हो, Best Phone हो, 5g हो, कैमरा हो और राउंडेबल तीस से पचास हज़ार के बीच में कोई स्मार्टफोन हो कोई भी ब्रांड का। एंड गाइस आज मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट फाइव ऐसे ब्रांड के फाइव ऐसे स्मार्टफोन लेके आ गया हूँ जहाँ पे आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्रोसेसर है जो देखने को मिलेगा। सो गाइस इस वीडियो के अंदर फाइव ऐसे स्मार्टफोन हैं, फाइव से लेके वन तक जाने वाले हैं, सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। So guys let start and channel को सब्सक्राइब, वीडियो को like share. Don't any waste time. Number five के ऊपर आता है Xiaomi 11T Pro। Yes guys, Xiaomi की तरफ से आने वाला 11T Pro काफ़ी कमाल का स्मार्टफोन है। एंड इसके फीचर्स की बात करें तो 6.6 इंचेस का 10 बीट वाला डिस्प्ले देखने को मिलता है जो कि 120 गीगाहर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आता है, सुपर एमोलेड एंड गाइस 480 की टच सैम्पलिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, 1000 नीट्स ब्राइटनेस आपको देखने को मिलती है, एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को मिलता है, गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। एंड गाइस डिस्प्ले काफ़ी कमाल का है। एंड गाइस उसी के साथ आपको एट पॉइंट एट एम एम की थिकनेस देखने को मिलती है जिससे आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्लिम और काफ़ी ज़्यादा कमाल का है। एंड प्रोसेसर की बात करें तो गाइस क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट एक 5g चिपसेट जो कि गाइस यहाँ पे फाइव एन एम बेस्ड है। एंड इस फ़ोन के अंदर आपको थर्टीन बैंड का जो सपोर्ट देखने को मिलता है 5g का। अगर जी पी यू की बात करें तो एड्रीनो सिक्स सिक्स जीरो आपको देखने को मिलता है, एंड्रॉयड इलेवन के ऊपर आता है, एम आई यू आई बेस्ड यहाँ पे आपको कस्टमाइजेशन देखने को मिलता है। उसी के साथ गाइस यहाँ पे ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। बैक की तरफ वन ज़ीरो एट मेगापिक्सल का main camera sensor plus eight plus five and eight की तक की वीडियोस को शूट कर सकते हो। एंड गाइस फ्रंट पे आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर जहां से आप फोर के वीडियोस को शूट कर सकते हो। गाइस ओवरऑल देखें तो फ़ोन काफ़ी कमाल का है। उसी के साथ आपको अनदर फीचर्स की बात करें सो गाइस आपको side mounted fingerprint, liquid cooling का support and guys dual stereo speakers आपको देखने को मिलता है। एंड रैम एंड स्टोरेज के लिए L P D D R five and U F S three point one का सपोर्ट देखने को मिलता है। और रैम एंड स्टोरेज की बात, इसकी प्राइसिंग की बात करें तो eight plus one twenty eight G B RAM storage वाला वेरिएंट आपको राउंडेबल चालीस हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिलता है। अगर आप सेल वगैरह के अंदर लोगे तो गाइस आपको यहाँ पे कुछ तीन चार हज़ार रुपये का डिस्काउंट है जो और देखने को मिल जाएगा। इस क्वालकॉम स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट पे आने वाला ये फिफ्थ नंबर का फ़ोन है जो कि Xiaomi की तरफ से आता है। नेक्स्ट स्मार्टफोन की बात करें तो गाइस है फोर्थ नंबर के ऊपर आता है हमारे पास Realme GT। Yes guys, ये फ़ोन भी काफ़ी कमाल का और Realme का काफ़ी ज़्यादा सेलिंग वाला फ़ोन है। और इसके अंदर भी आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन है जो ट्रिपल एट एक चिपसेट देखने को मिलता है जो कि फाइव एन एम बेस्ड है एंड गाइस 5g है। और यहाँ पे आपको काफ़ी सारे मल्टीपल बैंड्स का 5g का सपोर्ट देखने को मिलता है। इस फ़ोन की डिस्प्ले की बात करें तो 6.4 इंचेस का फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलता है जो कि सुपर एमोलेड डिस्प्ले है और 120 की गीगाहर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट की डिस्प्ले, थर्टी थ्री सिक्सटी की टच सैम्पलिंग देखने को आपको रेट देखने को मिलता है। थ्री डी आपको यहाँ पे जो है ग्लास बॉडी है वो देखने को मिलती है, three point five M M jack, eight point four M M की यहाँ पे थिकनेस। तो गाइस ओवरऑल देखें तो डिस्प्ले एंड गाइस जो जो आपकी फ़ोन है वो काफ़ी कमाल का है, इन हैंड फीलिंग आपको काफ़ी अच्छी यहाँ पे देने वाला है। एंड गाइस यहाँ पे आपको पैंतालीस एम एच की बैटरी, सिक्सटी फाइव वोल्ट का fast charger, in display fingerprint sensor भी देखने को मिलता है। आपको बैक की तरफ ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको sixty four megapixel plus eight plus two dual camera setup and guys sixteen megapixel का आपको यहाँ पे सेल्फी शूटर देखने को मिलता है, जहाँ से आप फोर के वीडियोस को शूट कर सकते हो ईजिली। वेपर कूलिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है, डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, जीटी मोड आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जिसके साथ आप यहाँ पे अनलिम जो अल्टीमेट गेमिंग है वो गाइस इजीली यहाँ पे कर पाओगे। एंड रैम एंड स्टोरेज की बात करें तो eight plus one twenty eight G B RAM storage वाला वेरिएंट आपको अट्ठतीस हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिलता है। और गाइस ये भी अगर आप ऑफर वगैरह के लोगे तो आपको ये पैंतीस हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिल जाएगा। इसका एक लोएस्ट वेरिएंट भी है सिक्स जी बी रैम वाला, तो वो भी आप परचेज़ कर सकते हो राउंडेबल थर्टी थाउजेंड के अंदर। गाइस इस चिपसेट के साथ काफ़ी कमाल के और लिमिटेड ही आपको फ़ोन्स हैं जो देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट फ़ोन की बात करें तो गाइस हमारे पास थर्ड नंबर के ऊपर आता है Asus rog 5 5G। Yes guys ये फ़ोन काफ़ी कमाल का है और गाइस ये Asus rog 5S है और एक gaming phone है। यहाँ पे आपको गेमिंग ट्रिगर भी देखने को मिलते हैं। Asus की तरफ से मोस्टली जितने भी फ़ोन आते हैं सभी के सभी आपको गेमिंग लेवल के ही देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आपको बिग बैटरी, कैमरा, डिस्प्ले काफ़ी कमाल की, छः हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, सिक्सटी फाइव वोल्ट का यहाँ पे आपको फास्ट चार्ज देखने को मिलता है। डिस्प्ले की बात करें तो सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की full H D super AMOLED H D R ten के साथ डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि one forty four giga hertz refresh rate के साथ आती है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको देखने को मिलता है, गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। और चिपसेट तो मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया अभी है, Qualcomm Snapdragon triple eight and triple camera setup back की तरफ sixty four plus thirteen plus five and twenty four megapixel का आपको फ्रंट एंड पे सेल्फी शूटर और एट के तक की वीडियोस को आप यहाँ पे शूट कर सकते हो। आर जी बी लाइट भी आपको यहाँ पे देखने को जो है मिल जाती है। बाकी यहाँ पे gaming trigger, dual stereo speaker, L P D D R five, U F S three point one and guys यहाँ पे आपको in display fingerprint sensor, three point five M M jack, काफ़ी कमाल के फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। और प्राइसिंग की बात करें तो eight plus one twenty eight G B RAM storage वाला वेरिएंट आपको पचास हज़ार रुपये के अंदर देखने को मिलता है। सो गाइस अगर आप गेमिंग की तरफ जाना चाहते हो तो इस फ़ोन को परचेज़ कर सकते हो एंड काफ़ी अल्टीमेट और काफ़ी कमाल का स्मार्टफोन है गाइस ये, काफ़ी कमाल का पचास हज़ार रुपये के अंदर बेस्ट गेमिंग कैमरा सब कुछ आपको बेस्ट देखने को मिलता है। नेक्स्ट गाइस इस लिस्ट के अंदर हमारे पास सेकंड नंबर के ऊपर स्मार्टफोन है जो आता है आई क्यू तरफ से, iQOO 7 legend. Yes guys ये स्मार्टफोन काफ़ी कमाल का है एंड इसके फीचर्स की बात करें तो सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस का full H D super AMOLED display देखने को मिलता है।
जो कि 120 ट्वेंटी गीगाहर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आता है। एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को मिलता है, 360 टच सैम्पलिंग रेट देखने को मिलती है, eight point seven M M की थिकनेस देखने को मिलती है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट आपको देखने को मिलता है। सो गाइस डिस्प्ले काफ़ी कमाल की यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। आउटडोर इंडोर गेमिंग आप कुछ भी करो, वीडियोस कंटेंट देखना, सब कुछ आपको यहाँ पे अल्टीमेट है जो फीलिंग्स आपको देखने को मिलेगी। बिकॉज यहाँ पे एक्सपीरियंस अच्छा होगा क्योंकि आप पैसे भी अच्छे यहाँ पे पे करने वाले हो। चार हज़ार हज़ार एम एच की बैटरी, सिक्सटी सिक्स वोल्ट का fast charger, triple camera setup, जहाँ से आप गाइस यहाँ पे एट के तक की वीडियोस को शूट कर सकते हो। Forty eight megapixel plus thirteen plus thirteen triple camera setup and sixteen megapixel का फ्रंट पे आपको सेल्फी शूटर देखने को मिलता है। Qualcomm Snapdragon triple eight five G five N M based यहाँ पे चिपसेट है and liquid cooling U F S three point one L P D D R five का सपोर्ट देखने को मिलता है। Twelve plus and two fifty six G B RAM storage वाला वेरिएंट आपको फोर्टी फोर थाउजेंड का देखने को मिलता है, चौंतालीस हज़ार रुपये के अंदर। एंड गाइस मैं कहूँगा कि इस प्राइस रेंज के अंदर ये बेस्ट स्मार्टफोन निकल के आता है, जहाँ पे आपको ट्वेल्व जी बी तक की रैम है जो देखने को मिलती है, iQOO seven legend. And guys ये फ़ोन अभी भी काफ़ी ज़्यादा गेमर की यही मैं कहूँगा पसंद है और इसको गेमर्स हैं जो खास करके वो ले रहे हैं, क्योंकि आई क्यू और एसूस दोनों ही गेमिंग लेवल के ही स्मार्टफोन बनाते हैं। सो गाइस इस लिस्ट के अंदर सबसे पहले नंबर के ऊपर हमारे पास स्मार्टफोन आता है वन प्लस की तरफ से आने वाला OnePlus nine R T. And guys इस प्रोसेसर के साथ ये one of the best smartphone है, बिकॉज यहाँ पे हर एक चीज़ आपको अरेंज करके बिल्कुल ही सही आपको दी जाती है। एंड सभी के सभी स्मार्टफोन की लिस्ट आपको जो लिंक्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, सो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अब इस फ़ोन के अगर स्पेक्स की बात करें तो 6.6 इंचेस का फुल एच डी आपको ई फोर एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि 120 गीगाहर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ आता है। गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन देखने को मिलती है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। सो गाइस डिस्प्ले यहाँ पे नेक्स्ट लेवल की जाती है, इसकी हाइट ब्राइट सब कुछ आपको यहाँ पे कमाल के देखने को मिलती है। और इस स्मार्टफोन की बैक की तरफ बात करें तो ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, 50 megapixel plus sixteen plus two and sixteen megapixel का सेल्फी शूटर, बट यहाँ पे आप फोर के तक की वीडियोस को ही शूट है वो कर सकते हो गाइस। यहाँ पे प्रोसेसर की बात करें तो Qualcomm Snapdragon triple eight five G chipset है एंड एंड्रॉयड इलेवन के ऊपर आता है। ऑक्सीजन ओ एस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी, सिक्सटी फाइव वोल्ट का fast charger, dual stereo speaker and guys in display fingerprint sensor, three point five M M jack, gyro सभी के सभी सेंसर देखने को मिलते हैं। U F S three point one, L P D D R five, almost यहाँ पे सभी की सभी चीज़ें आपको नेक्स्ट लेवल की देखने को मिलती हैं। और eight plus one twenty eight G B RAM storage वाला वेरिएंट आपको फोर्टी थ्री थाउजेंड का देखने को मिलता है। सो गाइस यहाँ पे हर एक चीज़ को मैनेज करके इन लोगों ने मतलब इस स्मार्टफोन को पूरा कम्प्लीटली पैकेज बनाया है। और वैसे भी गाइस वन प्लस के स्मार्टफोन थोड़े से यहाँ पे कॉस्टली होते हैं।
आप अपने ब्रांड के हिसाब से कोई भी फ़ोन परचेज़ कर सकते हो इस प्राइस रेंज के अंदर। एंड इस प्रोसेसर के लिए सभी के सभी फाइव फ़ोन्स हैं जो सबसे बेस्ट हैं एंड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सो गाइस आप चेकआउट कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में जाके एंड ले सकते हो, इससे चैनल को हेल्प होगी और अगर आप सब्सक्राइब करोगे तो भी चैनल को हेल्प होगी। सो गाइस वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.